UPPSC के नए सदस्यों की न्युक्ति को लेकर इंतजार सभी को है लेकिन UPPSC ने अभी सदस्यों की न्युक्ति नहीं किया है जिनने भी UPPSC के सा सदस्य डिटार हैं उनकी न्युक्ति होने के बाद ही UPPSC की कहीं परिक्षाओं के परिणाम गोशित होंगे तो दिपावली के बाद मिलने जा रहे हैं UPPSE को नए सदस्य यहाँ पर आप देख सकते हैं दिपावली के बाद ही आएंगे नए सदस्य तो अब तो आयोग में छुटी होने वाली है दिपावली की तो दिपावली के बाद ही नए सदस्य मिलेंगे UPPSE को इन सदस्यों के इंतजार में UPPSC की कहीं परिक्साएं फसी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सदस्यों के इंतजार में फसी UPPSC की कहीं परिक्साएं इतने ये UPPSC के सदस्य न्यूक तो नहीं होते हैं इतने कोई भी परिक्सा का परिणाम घुशित नहीं होगा तो ये न्यूज है UPPSC के नए सदस्यों को लेकर तो friends से पहले आदि आप चैनल पर नए हैं और विजिट कर रहे हैं वह दिपावली के बाद मिलने जा रहे हैं जो नए सदस्य हैं तो सासन में अतरप्रदे इस लोग से वाई UPPSC में नए सदस्यों की न्यूकती अब तक नहीं की गई है इन दीपावली के बाद जोईनिंग की उम्मीद है ठीक है फ्रेंस जो सदस्य हैं दिपावली के बाद जोइनिंग की उम्मीद है आयोग के साथ जो आठ कुल पद थे उनमें से 15 जून से पहले सभी पदों का सदस्य रिटायर नुक्त थे 15 जून को 3 और 20 जून को 1 सदस्य रिटायर हो गया अगस्त में 2 और अक्टूबर में 1 अ सदस्य नहीं है तो भरती परिकिरिया तो ठफ होनी ज़रूर है तो इन सदस्यों के मिलने से सभी जो UPSC के परिक्षाएं हैं उनका जल से रिजल्ट घोशित होने की तैयारी में हैं आयोग तो नए सदस्यों की जो नियुकती है वह दिपावली के बाद मिलने जा रही है तो फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं तो दिपावली के बाद ही नए सदस्य आएंगे यूपी पी एसी में और तभी जो यूपी पी एसी की परिक्षाएं फसी हुई है उनका रिजल्ट घोशित होगा तो यह न्यूज यूपी एसी की तरफ से थी तो फ्रेंड्स न्यूज अच्छी लेगे तो लाइक कीजेगा सेर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरू थी एसी मेरे यूज थी एसी में लेगे पताई और चैनल प्रेंड्स के लोचित भीएवां इस एसी में ड्रेंड्स को जाएं अधरी एसी में अधरम्स नहांने सेक्षाएं।